चलिए बनाते हैं गणपति बप्पा के फेवरेट मोदक जो झटपट बन जाएंगे बहुत ही आसानी से, बिना किसी झंझट के। बस हमको कोकोनट चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। फटाफट से घर के सामान से हम बना के तैयार कर देंगे और बप्पा का मनपसंद भोग हम उनको लगाएंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं और बहुत ही आसान है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए मैंने यहाँ फ्रेश कोकोनट ली है, इसको कद्दूकस कर लीजिए या फिर मिक्सर में ग्रेट कर लीजिए। तो बस इसको रेडी कर लिया है। एक कटोरी है नॉर्मल, जो घर में दाल खाने वाली, सब्जी खाने वाली कटोरियाँ होती हैं, उससे मेजरमेंट बता रही हूँ। एक कटोरी फ्रेश कोकोनट है ग्रेटेड। अब मैंने एक चम्मच देसी घी डाला है कढ़ाई में और उसमें ये सारा कोकोनट हम अच्छे से इसको भूनेंगे और कुछ भी नहीं डालना है। बस अभी कोकोनट को तब तक भूनेंगे जब तक इसका हमको हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए, अच्छी सी स्मेल ना हो जाए। लो फ्लेम पे करीब चार से पाँच मिनट तक हमको इसको भूनना है। चार से पाँच मिनट जैसे ही हो जाएंगे वैसे ही हम इसमें क्या करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी से थोड़ा कम यहाँ पे दूध डाल दिया है। अब इसको अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। कोकोनट और मिल्क को मिक्स करेंगे, देखते ही देखते थोड़ा सा आपको ना गीला लगने लगेगा। जैसे ये गीला हो जाएगा इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में और इसमें डाल देंगे हम करीब तीन से चार चम्मच के करीब मिल्क पाउडर। यहाँ मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है, वाइटनर नहीं यूज़ किया है, मिल्क पाउडर यूज़ किया है। नेस्ले का या कोई भी मिल्क पाउडर जो अवेलेबल हो आप ले लीजिए। अब इसको मिक्स कर देंगे। दूध और मिल्क पाउडर मिलके ना एक मावा जैसी कंसिस्टेंसी कर देंगे और देखते ही देखते ये गाढ़ा होने लगेगा। तो जब ये पूरी तरीके से गाढ़ा होने लगे तब आपको अंदाज़ बिल्कुल परफेक्ट लग जाएगा कि हमारा ये बनने लगा है और हमारा ये ऑलमोस्ट सेट हो गया है। तो देखिए दूध एब्जॉर्ब करती जा रही है कोकोनट और मिल्क पाउडर, ये गाढ़ा होता जा रहा है। अब इसमें क्या किया है, घर में जो दूध के ऊपर से मलाई निकालते हैं ना, वो वाली फ्रेश मलाई मैंने यहाँ पे करीब एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच, तो अगर आप नॉर्मल समझें ये मैंने बहुत ज़्यादा चम्मच में भर लिया था, करीब डेढ़ चम्मच आप मलाई इसमें ऐड कर सकते हैं। फ्रेश मलाई होनी चाहिए, खट्टी नहीं होनी चाहिए। तो बिल्कुल फ्रेश मलाई यहाँ पे डाली है। तो ये मलाई का जो कॉम्बिनेशन आता है ना, दूध मलाई इसका, तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत क्रीमी बनते हैं ये, मतलब मुंह में जाते ही घुल जाने वाले, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब अगर आप चीनी यूज़ कर रहे हो तो इसी स्टेज पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आ, करीब आधा कटोरी, यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ी कम, क्योंकि नारियल में भी अपनी एक मिठास होती है, इसमें उतनी चीनी ऐड कर दीजिए। लेकिन मैंने यहाँ शुगर का इस्तेमाल नहीं किया है, तो मैं इसमें कंडेंस मिल्क या मिठाई मेट यूज़ करने वाली हूँ, तो वो मैं थोड़ा लास्ट में डालूंगी। अभी मैंने एक चम्मच देसी घी डाला और इसको अच्छे से भूना है। देखिए ये बिल्कुल सेट होने होना शुरू हो गया है, ये एक सार होने लगा है, दूध पूरा एब्जॉर्ब हो चुका है और ये गाढ़ा हो गया है अच्छी खासी तरह से। तो अब इस इस स्टेज के बाद हमको एक दो मिनट इसको हम और इसी तरीके से प्रेस करते हुए लगातार उलटते पलटते हुए हम चला लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा हो गया है ये। अब इसमें घी की वजह से एक हल्की सी शाइन भी आ गई है। इसमें टोटल दो चम्मच ही देसी घी यूज़ किया है, एक हमने पहले यूज़ किया था जब कोकोनट डाला था और एक मैंने अभी बाद में यूज़ किया है। तो देखिए अमूल मिठाई में डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि बहुत मीठा हो जाएगा वरना। इसको हम हल्का मीठा बनाएंगे ताकि कोई भी इसको झटपट से फटाफट से पूरा ख़त्म कर पाए। तो देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही आसान है ये बनाना और मोदक तो बप्पा के बहुत प्रिय होते हैं और coconut modak तो बप्पा के और भी ज़्यादा प्रिय होते हैं। तो ज़रूर एक बार इस गणपति में बनाएं। गणपति को विदा करने से पहले उनको एक बार ज़रूर ये coconut modak का भोग लगाएं। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। मैंने लगातार दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे इसको और भून लिया है। पूरी तरीके से सारी चीज़ें एब्जॉर्ब हो चुकी हैं, कोकोनट में अच्छा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तब हम इसके मोदक बनाना शुरू करेंगे। तो इसको ट्रांसफ़र करके रख देते हैं क्योंकि अगर पैन में ही रहेगा तो पैन गर्म है तो इसकी कुकिंग चालू रहेगी। तो इसको अच्छे से एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है और ठंडा होने के लिए हम इसको छोड़ देंगे। ये जैसे ही ये ठंडा हो गया तो देखिए मैंने क्या किया, इस तरीके का मोल्ड ले लिया है। बहुत तरीके के बाज़ार में मोल्ड आते हैं, आपको जैसा मिले वैसा ले लीजिए। अगर ना मिले तो आप हाथ से भी बना सकते हैं, मोदक का शेप दे सकते हैं। इसमें थोड़े छोटे साइज़ के बनते हैं तो मैं थोड़े से छोटे थोड़े बड़े दोनों तरीके के बनाऊंगी, क्योंकि कहते हैं गणपति बप्पा को ग्यारह मोदक इक्कीस मोदक का भोग लगना चाहिए। तो आपने जितने अमाउंट में मिक्सचर बनाया उस अकॉर्डिंग कर लें। कम से कम पाँच, ग्यारह, इक्कीस मोदक का भोग ज़रूर लगाएं। सबसे ज़्यादा शुभ होता है बप्पा को इक्कीस मोदक का भोग लगाना। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। तो देखिए इस तरीके के एक साथ इस वाले सांचे में पांच बन जाते हैं, बट ये थोड़े छोटे साइज़ के होते हैं तो मैं थोड़े अलग बना के रख लूँगी और फिर आपको बड़े वाले भी बना के दिखाती हूँ। तो बहुत आसानी से बन जाएंगे। और देखिए इसको इस तरीके से फिर हम प्रेस करते हुए भरना है, फिर खोलेंगे और देखिए हमारे मोदक तैयार हैं। झटपट बन जाते हैं बिना किसी झंझट में। दस मिनट में पूरी तरीके से रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। एक बार ज़रूर बनाएं, गणपति का भोग लगाएं या आप किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं। तो देखिए मैं फटाफट से ट्रांसफ़र कर लेती हूँ, प्लेटिंग कर लेती हूँ और बप्पा का लगाएंगे भोग इसका। तो एक बार ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी लोग ये रेसिपी सीख सकें, जिनको बहुत आज जल्दी में हो, कुछ जल्दी शॉर्टकट वाला बनाना हो तो वो ये रेसिपी फटाफट से अपने बप्पा के भोग के लिए बना सके। बहुत अच्छे आप घर में बच्चों के लिए भी बना सकते हैं क्योंकि कोकोनट है, मिल्क पाउडर है, दूध है, मलाई है, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में कुछ हेल्दी हम बच्चों को खिला देंगे। हम इस पर पिस्ता की कतरन डालने के बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा केसर से इसकी गार्निशिंग की है। थोड़ा सा अच्छा सा कलर आ जाता है और थोड़े दिखने में भी सुंदर लगने लगते हैं। तो पहले ही केसर को थोड़ा सा घोल के रख लिया था और उससे इस तरीके की प्लेटिंग की है। Thank you so much for watching.